हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, स्वागत है my YouTube channel NursingWithMukesh। तो फ्रेंड्स, आपको जैसा पत, जैसे पता है कि हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो चल रहा है DIGESTIVE SYSTEM। और पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि जो एलिमेंट्री कैनाल है या DIGESTIVE SYSTEM है उसमें नर्व सप्लाई किस प्रकार की होती है। तो हमने अच्छी तरह आपको पूरी डिटेल में बात की। वहां पे सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक नर्व सप्लाई होती है उसके बारे में बताया, कहां कहां पे कौन सी, अ, नर्व सप्लाई होती है उसके बारे में भी बात की, और थोड़ा सा मैंने नर्वस सिस्टम के भी बारे में बताया था, क्योंकि, अ, नर्वस सिस्टम जब पढ़ेंगे तो पूरी डिटेल में बात करेंगे। मैंने इसलिए बताया था नर्वस सिस्टम क्योंकि आपको पता चले कि पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक नर्व्स क्या होते हैं। तो उसके बाद आज हम बात करेंगे फ्रेंड्स रियल जो डाइजेस्टिव, हमारा जो असली DIGESTIVE SYSTEM स्टार्ट होगा वो आज से होगा, क्योंकि आज से स्टार्ट होंगे हमारे जो DIGESTIVE SYSTEM के या एलिमेंट्री ट्रैक हैं या एलिमेंट्री कैनाल हैं उसके जो ऑर्गन्स है उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स आपको पता है मैंने फर्स्ट क्लास में जब DIGESTIVE SYSTEM का इंट्रो पढ़ाया था, इंट्रोडक्शन पढ़ाया था, तब उसमें बताया था कि जो हमारा DIGESTIVE SYSTEM है वो पूरे एलिमेंट्री, एलिमेंट्री कैनाल और उसके एक्सेसरी ऑर्गन से मिलके बना होता है। तो जो, अ, एलिमेंट्री कैनाल है फ्रेंड्स वो कहां से स्टार्ट होती है आपको पता होगा। एलिमेंट्री कैनाल स्टार्ट होती है माउथ से। हम यहां से खाना खाते हैं, माउथ से स्टार्ट होती है, फिर जाता है, चबाते हैं, करते हैं, डाइजेशन होता है, एब्जॉर्प्शन होता है, फिर मल के रूप में या फीकल के रूप में बाहर कहां से निकलता है, एनस के द्वारा। तो हमारा जो DIGESTIVE SYSTEM है वो मुंह से स्टार्ट होता है और एनस पे खत्म होता है। तो इन सारे ऑर्गन्स को कौन-कौन से ऑर्गन आएंगे इसमें, माउथ हो गया, इसोफेग, pharynx, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine, rectum और एनस। फिर एक्सेसरी ऑर्गन में जैसे सलाइवरी ग्लैंड है, ठीक है, उसके बाद लीवर, पैनक्रियाज, इन सारी चीजों के बारे में डिटेल में बात करेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे माउथ। फर्स्ट स्टार्ट करते हैं माउथ से। इसको oralcavity भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? oralcavity। ये पूरा माउथ oralcavity भी कहा जाता है। तो स्टार्ट करेंगे आज फ्रेंड्स oralcavity।
या माउथ, oralcavity या माउथ। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि oralcavity या माउथ पूरा है, इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे, इसमें हम बात करेंगे किस किस की बात करेंगे फ्रेंड्स। इसमें tongue होगी, जीभ, टीथ हो गए, ऊपर लिख दिया पैलेट, जिसको तालू भी बोलते हैं, पैलेट होगी, tongue होगी, टीथ हो गए, उसके बाद हो गई सलाइवरी ग्लैंड, जो थ्री पेयर पाए जाते हैं वो सलाइवरी ग्लैंड के। तो इन चीजों के बारे में माउथ भी बोल सकते हो, ये सब चीजें माउथ में आ गई, बट माउथ के अंदर ही आ जाती है। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं oralcavity और माउथ। तो फ्रेंड्स जो माउथ है ये हमारी एलिमेंट्री कैनाल या DIGESTIVE SYSTEM का फर्स्ट ऑर्गन है या स्टार्टिंग ऑर्गन बोल सकते हो आप। जैसे खाना यहाँ पे जाता है तो सबसे पहले कहाँ जाता है, मुंह में। तो इसको हम फर्स्ट एलिमेंट्री जीआई ट्रैक का फर्स्ट पार्ट बोल सकते हैं। जीआई ट्रैक का फर्स्ट पार्ट बोल सकते हैं इसको, किसको, माउथ को जीआई ट्रैक का फर्स्ट पार्ट बोलते हैं। जैसे ही फ्रेंड्स खाना मुंह में जाता है, दांतों द्वारा, दांतों द्वारा उसका मास्टिकेशन होता है, चबाया जाता है उसको। फिर उसमें क्या है, जो सलाइवरी ग्लैंड है वो क्या करती है, सलाइवा डालती है, और फिर वो क्या बन जाता है, क्या बन जाता है फ्रेंड्स, आपको पता होगा, ये आपको पता होना चाहिए, वो बन जाता है बोलस। खाने को चबाने के बाद में उसमें अगर लार मिल जाती है तो उसको खाना नहीं, उसको बोलस बोलेंगे। फिर वो जाएगा फेरिंग्स में। फेरिंग्स के भी तीन पार्ट होते हैं। जब माउथ के बाद हम फेरिंग्स या oralcavity के बाद हम फेरिंग्स ही पढ़ेंगे तो उसमें बात करेंगे। फेरिंग्स तीन टाइप की होती है, नेजोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स और लैरिंजोफेरिंग्स। तो यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी फ्रेंड्स। जो ये, अ, oralcavity है सबसे फर्स्ट पार्ट होती है हमारी, अ, एलिमेंट्री कैनाल का और DIGESTIVE SYSTEM का। जो आप देख रहे हो फ्रेंड्स माउथ, अब हमें यह पता होना चाहिए कि माउथ जो पूरी oralcavity है इसके आगे पीछे देखो, आगे किससे है, लिप्स, ये लिप्स है, आगे लिप्स से घिरी हुई, ये बाउंड्री बनाते हैं। साइडों में चीक्स हैं, गाल, और ऊपर में है पैलेट, जो दो टाइप के होते हैं, सॉफ्ट पैलेट और हार्ड पैलेट। तो उसके बारे में बात करेंगे। तो हमें ये पता होना चाहिए कि जो oralcavity है फ्रेंड्स उसके आगे पीछे क्या है, तो ये बात कर लेते हैं हम। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, मैंने आपको फ्रेंड्स जब एनाटॉमी PHYSIOLOGY स्टार्ट की थी तो जब एनाटॉमी PHYSIOLOGY का इंट्रोडक्शन पढ़ाया था तो उसमें मैंने आपको बताई थी पोजीशंस, क्योंकि एग्जाम में कोई भी आपसे कोई भी ऑर्गन के बारे में पूछता है तो सबसे पहले आपको उस ऑर्गन के बारे में थोड़ा सा बता के उसकी पोजीशन के बारे में बताना है कि भाई उसके लेटरल साइड में क्या है, उसके एंटीरियर साइड में क्या है, उसके पोस्टीरियर साइड में क्या है, सुपीरियर में क्या है और इंफीरियर। इससे क्या होगा, एग्जामिनर को ये लगेगा, भले से आपसे पूछा या नहीं पूछा हो, लॉन्ग क्वेश्चन की बात कर रहा हूं मैं, उससे ऐसा होगा एग्जामिनर को ऐसा लगेगा कि भाई बच्चे को नॉलेज है, बच्चे को पता है कि ये ऑर्गन कहां पे स्थित है और इसके आसपास सराउंडिंग कौन-कौन से ऑर्गन है। तो फ्रेंड्स हम यही बात करेंगे कि हमारी जो oralcavity है वो कैसे घिरी हुई होती है चारों तरफ से, उसके आसपास क्या है, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड सबसे पहले हम बात करें एंटीरियरली। सबसे पहले हम बात करें एंटीरियरली। एंटीरियर का मतलब होता है सामने। हमारी जो माउथ, हमारा जो ओरल, हमारा जो माउथ और oralcavity है उसके जस्ट सामने क्या है, किससे घिरी होती है, लिप्स से। क्या है फ्रेंड, लिप्स, अपर लिप्स और लोअर लिप्स। ठीक है, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं होगी। एंटीरियरली क्या है, oralcavity के लिप्स। उसके बाद बात करें हम पोस्टीरियरली। पोस्टीरियरली फ्रेंड्स मैंने आपको बताया कि हमारा जो, अ, एलिमेंट्री ट्रैक है या एलिमेंट्री कैनाल है वो माउथ, फिर फेरिंग्स, फिर इसोफेगस। तो फेरिंग्स में भी तीन पार्ट होते हैं। ओरोफेरिंग्स जो माउथ के पीछे आएगा वो आएगा ओरोफेरिंग्स, और जो नाक के पीछे आता है वो नेजोफेरिंग्स, और जो लेरिंग्स के ऊपर आता है वो है लेरिंजोफेरिंग्स। तो पोस्टीरियर में सबसे पीछे इसके आएगी, क्या आएगी, पोस्टीरियरली की बात करें हम तो इसमें जो ओरोफेरिंग्स है ना, किससे, ओरोफेरिंग्स से कंटिन्यू रहेगा ये, अ, oralcavity, continue with, continuous with oropharynx, oropharynx से कंटिन्यूअस है, उससे मिली होती है। पोस्टीरियरली की बात करें हम लास्ट में अंदर, ठीक है, सॉफ्ट पैलेट के बाद, ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। पोस्टीरियरली समझ में आ गया होगा ना, पीछे बोलते हैं पोस्टीरियर। लेटरली की बात करें, लेटरली का मतलब होता है साइड में, तो लेटरली का मतलब साइड में, तो दोनों साइड क्या है, मसल्स ऑफ चिक्स।
मसल्स ऑफ चीक्स, गालों की मसल। उसके बाद फ्रेंड बात करें अपन सुपीरियरली, सुपीरियरली बात करें, सुपीरियरली का मतलब होता है ऊपर। तो ऊपर क्या होगी, इस oralcavity की रूफ, छत होगी। और छत किससे मिलके बनी होती है, पैलेट से बनी होती है। और पैलेट दो प्रकार के होते हैं, एक होता है हार्ड पैलेट जो बोनी होता है, बोन से मिलके बना होता है, बोनी हार्ड पैलेट। एक होता है मस्कुलर सॉफ्ट पैलेट। सुपीरियरली में oralcavity की क्या बनी होती है, रूफ बनाती है कौन, पैलेट रूफ बनाता है oralcavity, cavity का। तो दो, अ, पैलेट होते हैं फ्रेंड्स, एक होता है हार्ड पैलेट, एक होता है मस्कुलर सॉफ्ट पैलेट। इसके बारे में भी बात करेंगे। इंफीरियरली बात करें हम, इंफीरियरली मतलब माउथ, ये पूरा oralcavity है, इसके इंफीरियरली यहां नीचे क्या होगा तो tongue, tongue होगी फ्रेंड्स, मस्कुलर tongue, tongue भी मसल्स की बनी होती है ना, मस्कुलर tongue होगी। और muscles of mouth floor, muscles of mouth floor, floor है ना माउथ का, ये फर्श है ना, माउथ, माउथ oralcavity का फर्श है। तो फ्रेंड्स oralcavity में ये ये चीजें होती है। oralcavity इन चीजों से घिरी हुई होती है चारों तरफ से। एंटीरियरली में लिप्स से सामने, पोस्टीरियर पीछे कंटिन्यू होती है ओरोफेरिंग्स से। लेटरली की बात करें तो मसल्स ऑफ चीक होती है। सुपीरियरली की बात करें यानी ऊपर जो कि oralcavity का क्या बनाती है, रूफ बनाती है, वो होता है हार्ड पैलेट और एक होता है सॉफ्ट पैलेट। इंफीरियरली की बात करें फ्रेंड, नीचे tongue और मसल्स ऑफ माउथ फ्लोर। तो फ्रेंड्स यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी, यहां तक समझ में आ गया होगा कि oralcavity चारों तरफ से किस प्रकार, किस किन चीजों से, किन किन, अ, पार्ट से या ऑर्गन से घिरी हुई होती है। तो यहां तक फ्रेंड्स कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको ये समझ में आ गया होगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो बात करते हैं फ्रेंड्स जो हमारी oralcavity है, वो पता है आपको, सबको पता है कि एकदम लस लसी रहती है, हमेशा गीली भीगी हुई रहती है। क्यों रहती है वो भीगी हुई गीली हुई रहती है, क्यों रहती है? क्योंकि एक तो सलाइवरी ग्लैंड होती है जो सलाइवा सिक्रेट करती रहती है। उसके बाद एक और, अगर ऐसे चिकनी या लस लसी नहीं होगी तो खाना अंदर कैसे जाएगा, प्रॉपर उसका मिक्सअप नहीं हो पाएगा खाने का, तो एकदम लसीली होती है। तो क्यों होती है? क्योंकि उसमें सिक्रेशन होता है। किसका? म्यूकस सिक्रेशन का। म्यूकस का सिक्रेशन होता है। किसका सिक्रेशन होता है फ्रेंड्स? म्यूकस का सिक्रेशन। और कौन करती है म्यूकस का सिक्रेशन? सेक्रेटरी ग्लैंड या गोबलेट सेल। कौन करती? गोबलेट सेल करती है ना। और गोबलेट सेल कहां पाई जाती है? Squamous state, sorry, stratified squamous epithelium, stratified squamous epithelium tissue में पाई जाती है। और ये कहां पाया जाता है? स्क्वेमस एपिथेलियम ये पाया जाता है म्यूकस मेम्ब्रेन में। कहां पाया जाता है फ्रेंड्स? म्यूकस मेम्ब्रेन में। तो समझ में आ गया होगा कि हमारी जो oralcavity है वो किससे घिरी होती है, किससे लाइनिंग होती है उसकी? म्यूकस मेम्ब्रेन की लाइनिंग होती है। उस म्यूकस मेम्ब्रेन कौन से टिश्यू, वो म्यूकस मेम्ब्रेन कौन से टिश्यू से मिलके बनी होती है? स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियल टिश्यू से। और उसमें क्या पाई जाती है? Mucus secretory gland, goblet cell. और वो क्या करती है? म्यूकस सिक्रेट करती है, जिससे क्या होता है? माउथ लसलसा रहता है, माउथ एकदम चिकना रहता है, जिससे क्या है, फूड आसानी से अंदर चला जाता है। फ्रेंड्स एक चीज और याद रखना, वेस्टी, वेसी क्या बोलते हैं उसको, वेस्टिब्यूल, सॉरी वेस्टिब्यूल, यहां पे एक चीज आएगी वेस्टिब्यूल, इसका ज्यादा जिक्र नहीं है, फिर भी अगर एग्जाम में कई बार पूछ ले आपसे कि वेस्टिब्यूल कहाँ होता है oralcavity में। जो हमारे दांतों के मसूड़े होते हैं, मसूड़े साइड में, ये मसूड़े दांतों के नीचे मसूड़े, और ये जो गाल, इनके बीच में जो खाली जगह है फ्रेंड्स, इनके बीच में जो खाली जगह है, दांतों के मसूड़े, गम्स और चिक्स के बीच में जो खाली जगह है वो क्या है? वेस्टिब्यूल है। तो इसको ध्यान रखना, कई बार पूछ ले, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी थोड़ा सा ध्यान रखना। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी फ्रेंड्स। अब बात करें अपन oralcavity के बाद, हम बात मतलब oralcavity की बात करेंगे, तो अब हम बात करेंगे पैलेट की। क्या होता है पैलेट?
क्या होता है? पैलेट। पैलेट दो टाइप का होता है फ्रेंड्स। पैलेट ये क्या बनाता है? oralcavity की, oralcavity की रूफ बनाता है, रूफ, oralcavity की छत बनाता है ये, ठीक है। oralcavity की क्या बनाता है या माउथ की क्या बनाता है? रूफ बनाता है। ये दो टाइप का होता है फ्रेंड्स, ये दो टाइप का होता है। एक होता है हार्ड पैलेट, एक होता है सॉफ्ट पैलेट। डायग्राम में बताऊंगा मैं आपको, एक डायग्राम बताऊंगा तो आपको सब समझ में आ जाएगा। हार्ड पैलेट और सॉफ्ट पैलेट। जो हार्ड पैलेट होता है फ्रेंड्स, जस्ट ऊपर, आप जीभ से ऊपर टच करो आपको हार्ड हार्ड नजर आएगा, बिल्कुल हार्ड नजर आएगा। तो ये एंटीरियरली होता है, मतलब ये आगे होता है। ये, अ, जैसे ये माउथ ऊपर का फ्लोर है मान लो ये माउथ का, तो ये एंटीरियरली होगा और इधर सॉफ्ट, जो सॉफ्ट पैलेट है वो यहाँ होगा। तो यहाँ पे होगा हार्ड पैलेट और इधर होगा सॉफ्ट पैलेट, ऐसे, ठीक है। इधर हार्ड पैलेट होगा, इधर सॉफ्ट पैलेट होगा। तो ये एंटीरियरली होता है एंड पोस्टीरियरली होता है। किससे बना होता है फ्रेंड्स ये? फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, ये जो बोन है हमारी, ये कौन सी बोन है? मैक्सिला बोन, सॉरी ये बोन है mandible, mandible, sorry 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 sorry, एकदम सॉरी। ये जो बो-, अ, बोन है हमारी, ये है मैंडिबल, और ये जो ऊपर वाली बोन है मैक्सिला बोन है। कौन सी बोन है? मैक्सिला बोन। तो फ्रेंड जो हार्ड पैलेट होता है वो मैक्सिला बोन का बना होता है, maxilla bone plus palatine bone. कौन सी bone? Palatine bone. Palatine bone ये क्या करती है palatine bone friends? Nasal cavity, oral cavity, oralcavity को सेपरेट करती है किससे? नेजल कैविटी से। Oral cavity, sorry oral nasal cavity और ये oralcavity, तो इनके बीच में एक, एक पट्टी, एक, अ, पार्टीशन बन जाता है। इस, किसके द्वारा? मैक्सिला और पैलेटाइन बोन के द्वारा। और वैसे हार्ड पैलेट का क्या काम है? मेन हार्ड पैलेट का कोई इतना रोल नहीं है। हार्ड पैलेट क्या काम करता है? हार्ड पैलेट हमारी oralcavity को नेजल कैविटी से अलग करता है, ठीक है। oralcavity से तो सांस कैसे लेंगे, खाना और सांस एक साथ थोड़ी जाएगा, तो अलग-अलग बहुत ही शानदार चीजें बनाई है भगवान ने यार हमारे शरीर की। जब पढ़ेंगे तो बहुत मजा आएगा।
तो हार्ड पैलेट क्या है, क्या करता है, oralcavity को नेजल कैविटी से अलग करता है। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। और ये मैक्सिला बोन और पैलेटाइन बोन से बना होता है। पैलेटाइन बोन भी क्या करती है, जब ये दोनों इससे मिलके बना होता है तो काम ये होगा ना, oralcavity को नेजल कैविटी से अलग करते हैं। इसके बाद हम बात करें friends soft palate. Soft palate क्या है, ये मस सॉफ्ट है मतलब मसल्स का बना होता है। क्या होता है, सॉफ्ट है मत, इसका मतलब मसल से बना होता है। ये किसके पोस्टीरियरली होता है, हार्ड पैलेट के पोस्टीरियर में होता है, हार्ड पैलेट के पोस्टीरियर में होता है। और किसका बना होता है, मस्कुलर, मस्कुलर बना होता है, मसल्स का बना होता है सॉफ्ट पैलेट। अब और आगे जब सॉफ्ट पैलेट जाता है, यहां पे मैंने बताया ऐसे जाता है सॉफ्ट पैलेट, ये हार्ड पैलेट, ये सॉफ्ट पैलेट, तो ऐसे घूम जाता है सॉफ्ट पैलेट, है ना। और फिर आगे क्या आ जाती है, फेरिंग्स। तो फेरिंग्स से जाके उसके जो फोल्ड्स होते हैं, फोल्ड्स ऐसे मिल जाते हैं, फेरिंग्स में अटैच हो जाते हैं, फेरिंग्स से कंटिन्यू हो जाती है, ठीक है। फेरिंग्स मीन्स ओरोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स से मिलेगा ना, नेजोफेरिंग्स तो मिलेगा ही, नेजोफेरिंग्स ऊपर है, ओरोफेरिंग्स नीचे है, फिर आती है लैरिंजोफेरिंग्स। तो वो क्या करती है, किससे मिल जाती है, फेरिंग्स से। अब बात करें फ्रेंड्स, जो सॉफ्ट पैलेट है बहुत ही महत्वपूर्ण रोल निभाता है सॉफ्ट पैलेट हमारी। सॉफ्ट पैलेट भी क्या, सॉफ्ट पैलेट क्या करता है, चलो एक चीज और बता देता हूं मैं सॉफ्ट पैलेट के साथ साथ, फिर दोनों चीजें आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगी, ठीक है। जैसे ही फ्रेंड्स आप मुंह खोलोगे तो आपको एक सामने यहां पे एक घंटी जैसा, बॉल जैसा एक लटका हुआ स्ट्रक्चर दिखने, दिखेगी, स्ट्रक्चर दिखाई देती, मसल्स टाइप की स्ट्रक्चर। जैसे आप जीभ कांच में, आज कांच के सामने जीभ नीचे करके मुंह खोलना पूरा एकदम, तो एक स्ट्रक्चर दिखाई देगी, उसको बोलते हैं यूवुला। क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, यूवुला की भी बात कर लेते हैं हम। क्या बोलते हैं उसको, बोलते हैं यूवुला। क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, उसको बोलते हैं यूवुला। क्या बोलते हैं, यूवुला, जो कि बिल्कुल सामने यहां थ्रोट के बैक, बैक ऑफ थ्रोट के पीछे लटका हुआ रहता है। यहां पे जैसे आप माउथ खोलोगे ना तो वहां पे ये लटका हुआ रहता है। और ये कहां से दिखेगा आपको, हार्ड पैलेट पूरा कंप्लीट हो गया। हार्ड पैलेट जैसे मान लो ये हार्ड पैलेट है, कहां दिखाऊं यार, हार्ड पैलेट, और फिर उसके बाद सॉफ्ट पैलेट आ रहा है, ये hard palate and soft palate. तो ये क्या करेगा, सॉफ्ट पैलेट के बीच में से ही ऐसे लटका हुआ दिखाई देगा आपको, ऐसे soft palate, middle of soft palate में, या पोस्टीरियरली, पोस्टीरियरली तो हार्ड पैलेट की, या मिडिल में सॉफ्ट पैलेट के नीचे, सॉफ्ट पैलेट के बीच में लटका हुआ रहता है। कौन? यूवुला। अब यूवुला और सॉफ्ट पैलेट दोनों एक साथ, एक दोनों मस्कुलर ऑर्गन है, मस्कुलर पार्ट है। ये क्या काम करते हैं, जब हम खाना खाते हैं दोनों एक साथ मिलके क्या काम करते हैं, सॉफ्ट, ये दोनों एक जैसे होते हैं, यूवुला और सॉफ्ट पैलेट क्या काम करते हैं, ये क्या करते हैं, जैसे हमने खाना खाया, खाना खाते कहां जाना चाहिए, वो फेरिंग्स में जाना चाहिए ना, ओरोफेरिंग्स में जाना चाहिए। बट अगर ये दोनों चीजें नहीं होती हमारी एलिमेंट्री ट्रैक में या हमारे DIGESTIVE SYSTEM में, तो जैसे ही खाना खाते, जैसे ही स्वालो करते, तो वो खाना क्या है, नेजोफेरिंग्स में जाके बाहर निकल जाता, नाक के द्वारा बाहर आ जाता। तो ये क्या काम करते हैं, यूवुला और सॉफ्ट पैलेट, ये क्या करते हैं, नेजो, जब जैसे ही खाना खाएंगे तो ऊपर जाके नेजोफेरिंग्स को बंद कर देते हैं। ऊपर जाके यहां से जैसे नेजोफेरिंग्स आ रही है ना, इधर से ये फेरिंग्स है, नेजोफेरिंग्स, तो ये दोनों क्या करते हैं, ऐसे आके उसको बंद कर देते हैं। किसको? नेजोफेरिंग्स को। तो खाना नेजोफेरिंग्स में नहीं जाएगा। तो ये क्या करता है, यूवुला और soft palate close of nasopharynx, nasopharynx को बंद कर देता है, जिससे वो खाना नेजल कैविटी में नहीं जाता। उसके बाद और क्या काम करते हैं, स्वालो में भी काम, स्वालोइंग में भी दोनों ही, और स्पीच में। और ये क्या करता है, यूवुला लुब्रिकेंट म्यूकस सिक्रेट भी करता है। ये क्या करता है, म्यूकस सिक्रेट भी करता है यूवुला। क्या करता है, जिससे क्या है, ये थ्रोट को लुब्रिकेंट रखता है। थ्रोट को क्या रखता है फ्रेंड्स, लुब्रिकेंट रखता है। कौन? यूवुला। यूवुला थ्रोट को भी लुब्रिकेंट रखता है। तो फ्रेंड्स यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। अब हम आगे बात करें कि जो यूवुला है, आपको पता चल गया ना, स्पीच में, स्वालोइंग में नेजोफेरिंग्स क्लोज ऑफ करता है और <clears throat> lubricant का सिक्रेशन करता है, मतलब एक तरह से ऐसा सलाइवा सिक्रेट करता है वो कौन, यूवुला। इसके बाद हम बात करें आगे फ्रेंड्स, यूवुला में क्या होता है, जैसे आ, <clears throat> जहां से यूवुला, यहां से जैसे ही ओरिजिनेट होता है यूवुला, तो वो क्या करता है, जैसे ही, आ, उसके पीछे जो भी मसल्स जाएगी ना, वो क्या करता है, आ, चार फोल्ड बनाता है मसल्स के। क्या बनाता है? चार फोल्ड बनाता है मसल्स के। अभी मैं डायग्राम में बताऊंगा। चार फोल्ड कौन बनाता है? यूवुला। क्या करता है यूवुला? फोर फोल्ड बनाता है। जैसे ही वो, आ, इससे अपने सॉफ्ट पैलेट से टच होता है तो वो क्या करता है, चार फोल्ड बनाता है। क्या बनाता है? फोर फोल्ड बनाता है, चार फोल्ड बनाता है। तो जो एंटीरियरली आगे, अभी आप ऐसे मुंह खोल के देखोगे ना तो आपको ऐसे यूवुला के बाद ऐसे उभरी हुई स्ट्रक्चर दिखाई देगी। अभी मैं बताऊंगा आपको कौन कौन सी स्ट्रक्चर है, डायग्राम में बताऊंगा। ऐसे उभरी हुई स्ट्रक्चर दिखाई देगी तो वो फोल्ड है। तो वो फोल्ड है तो एंटीरियर में जो फोल्ड पाया जाता है आगे, एंटीरियर में जो फोल्ड होगा फ्रेंड्स, एंटीरियर में जो फोल्ड होगा उसको बोलते हैं प्लेटोग्लोसल, प्लेटोग्लोसल आर्च। आगे जो फोल्ड होगा उसको बोलते हैं palato, palato sorry palatoglossal arch anterior में। <clears throat> आगे वाला, आगे वाला जो फोल्ड है उसको बोलते हैं पैलेटोग्लोसल आर्च। और पीछे वाला जो फेरिंग्स तक जाता है, पोस्टीरियर में जो फेरिंग्स तक जाता है, पोस्टीरियर, पोस्टीरियर में होता है जो फेरिंग्स तक जाता है वो होता है पैलेटो फेरेंजियल, पैलेटोफेरेंजियल आर्च। ऐसे एक दो ऐसे होता है। ये एंटीरियरली हो गया मान लो, ये पोस्टीरियरली हो गया मान लो, ऐसे ऐसे ये फोल्ड्स होते हैं, ऐसे फोल्ड होंगे। अब ये दो फ्रेंड्स एंटीरियरली या कोई सा एंटीरियरली इसको मान लो, इसको पोस्टीरियरली मान लो, तो ये क्या, ये यूवुला है यहाँ ऐसा लटका हुआ होता है, ठीक है। तो ये फोल्ड होते हैं फ्रेंड्स। तो इन फोल्ड्स के, दोनों फोल्ड्स के बीच में, आगे वाले और पीछे वाले के फोल्ड्स के बीच में एक स्पेस होता है, और वहां पे क्या होता है, कौन सा टिश्यू होता है, लिम्फोइड टिश्यू होता है। लिम्फोइड टिश्यू से भरा होता है वो स्पेस, लिम्फोइड टिश्यू से भरा होता है या वो इस बीच का स्पेस <clears throat> lymphoid tissue से मिलके बना होता है या उसके बीच में लिम्फोइड टिश्यू का कनेक्शन कलेक्शन होता है। तो वहां पे लिम्फोइड टिश्यू, तो वहां पे क्या होते हैं, टॉन्सिल्स होते हैं। क्या होते हैं फ्रेंड, टॉन्सिल। तो हमारी जो टॉन्सिल्स होते हैं वो कहां पे पाए जाते हैं, सूजन आ जाता है, टॉन्सिलाइटिस बोलते हैं, फेरिंजो टॉन्सिलाइटिस, फेरिंग्स में और टॉन्सिल में इन्फेक्शन हो जाता है। कई बार टॉन्सिल में बच्चों में ज्यादा होता है तो सूज जाते हैं, गला सूज जाता है और फीवर होता है, उससे इन्फेक्शन हो जाता है उसमें, तो टॉन्सिल है। तो ये कहां पाया जाता है फ्रेंड्स, इन दोनों के बीच में ये टॉन्सिल पाया जाता है, एंटीरियर पैलेटोग्लोसल, पैलेटोग्लोसल आर्च और प्लेटोफेरेंजियल आर्च के बीच में कौन पाया जाता है, लिम्फोइड टिश्यू होता है, जहां पे क्या पाया जाता है, टॉन्सिल पाया जाता है। तो फ्रेंड्स यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद फ्रेंड्स oralcavity का देखो आप एक डायग्राम दिखाऊंगा, आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी। तो फ्रेंड्स ये देखो डायग्राम, जैसे ही पूरा माउथ खोला, वाइड ओपन माउथ, सबसे पहले अपर लिप आपको दिख रहा है सॉफ्ट, उसके नीचे सॉफ्ट पैलेट और उसके आगे का पार्ट है वो हार्ड पैलेट है, इसमें दिखाया नहीं है। ये soft palate muscles muscular part है और उसके आगे वाला एंटीरियर में जो पार्ट है वो है बोनी हार्ड पैलेट, ये सॉफ्ट पैलेट। उसके बाद आओ देखो एक, एक घंटी लटकी हुई है, यूवुला, ठीक है। अब यूवुला का जो एंटीरियर लास्ट फर्स्ट, उसके नीचे तो पोस्टीरियर दे रखा है आपको पैलेटोफेरेंजियल आर्च, ये पोस्टीरियर में देखो पीछे वाली, और उसके आगे प्लेटोग्लोसल आर्च, ये आगे वाली है, और उसके बीच में प्लेटाइन टॉन्सिल यानी टॉन्सिल है, ठीक है, टॉन्सिल है। उसके बाद ये फेरिंग्स की वॉल आ जाती है जो आपको सामने सामने दिखाई देती है, फेरिंग्स पोस्टीरियर वॉल है। उसके बाद नीचे आप tongue की बात कर लो, उसके नीचे टीथ, फिर लोअर लिप। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी oralcavity यानी माउथ, अभी तो पूरी बाकी है। इसके बाद हम फ्रेंड बात करें tongue की, tongue पढ़ेंगे अब, किसकी बात करेंगे, tongue की। जीभ को भी पढ़ लेते हैं आज, इतना कुछ ज्यादा बड़ा नहीं है टॉपिक। tongue की बात करेंगे आप। तो फ्रेंड्स अब हम बात करें tongue. अब अगला हमारा जो टॉपिक है वो है tongue. तो कोई इतना बड़ा टॉपिक नहीं है पर इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पता होना चाहिए आपको tongue के बारे में।
tongue सब जानते हैं जीभ को, कौन नहीं जानता इस दुनिया में, सब जानते हैं जीभ को, पर बहुत से बहुत को पता ही नहीं कि जीभ क्या क्या काम करती है हमारी। दिखने में अच्छी नहीं लगती, बहुत काम करती है जीभ। आप जो सोच रहे हो वही काम नहीं करती, उसके अलावा भी बहुत काम करती है हमारी जीभ। <clears throat> तो फ्रेंड्स, जीभ की बात करें हम तो ये मस्कुलर ऑर्गन है जीभ, मसल्स, पूरा मसल से बना होता है। जीभ किससे बनी होती है? मसल्स से, और उसमें भी किस मसल से बनी होती है? वॉल्यूंटरी, वॉल्यूंटरी मसल से बनी होती है। कौन? जीभ। हमारी जो जीभ है वॉल्यूंटरी मसल से बनी होती है। मतलब इसका मतलब क्या होगा कि ये हमारे नियंत्रण में है, हम चाहे जब जीभ को हिला सकते हैं, ऊपर कर सकते हैं, जीभ को आगे बाहर निकाल सकते हैं, नाक के टच कर सकते हैं, इधर टच कर सकते हैं, इधर टच कर सकते हैं, किसी चीज को चाट सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या है? वॉल्यूंटरी मसल्स की बनी होती है, इसलिए हमारे कंट्रोल में है जीभ, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। अब जीभ की बात करें फ्रेंड्स, जीभ कहां लटकी हुई है? एकदम फ्री दिखती आपको, फ्री दिखती है ना, एकदम फ्री जीभ, ऐसे ये घुमा सकते हो आप। तो ये कहां पे टिकी होती है? ये टिकी होती है हाइऑइड बोन। कहां पे टिकी होती है फ्रेंड्स? ये टिकी होती है हाइऑइड बोन पे। बहुत इंपॉर्टेंट बोन है ये। ये जो हमारी जीभ है वो किस पे टिकी होती है, उसका बेस कहां पे टिका होता है? हायोइड बोन पे टिका होता है। और ये जो बोन है फ्रेंड्स, ये जो हायोइड बोन है वो जस्ट हमारी नेक के सामने होती है, in front of the neck या फ्रंट ऑफ the neck, हमारी जस्ट नेक के सामने होती है। कौन सी बोन? हायोइड बोन। और ये एक महत्वपूर्ण बात है इसके बारे में, ये जो बोन है फ्रेंड्स, आपको पता है कि बोन बोन से जुड़ी रहती है, जब जाके उसमें स्टेबिलिटी आती है या वो अच्छी तरह प्रॉपर वर्क कर पाती है। पर हायोइड बोन है वो बोन से नहीं जुड़ी होती है। ये किस किस से जुड़ी होती है? या तो कार्टिलेज से जुड़ी होगी या मसल से जुड़ी होगी या लिगामेंट से जुड़ी होगी। मतलब ये जो बोन है फ्रेंड्स, हायोइड बोन, या तो कार्टिलेज से जुड़ी है, मसल से जुड़ी है, या लिगामेंट से जुड़ी है। मतलब ये बोन बोन से नहीं जुड़ी, तो इस बोन को क्या बोलते हैं? फ्लोटिंग बोन। इस बोन को बोलते हैं फ्लोटिंग बोन। कई बार पूछ लेते हैं हमारी बॉडी की only only one floating bone of our body, hyoid bone. Hyoid bone है जो फ्लोटिंग बोन है जिस पे हमारी जीभ टिकी हुई होती है। तो यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपको चाहिए तो मैं हायोइड बोन का डायग्राम भी डाल दूंगा। उसके बाद फ्रेंड हम बात करें, हमारी जीभ है, जीभ आप ऊपर से देखो, इसमें क्या है, आपको बारीक बारीक चीजें ऊपर ऐसे तन छोटे छोटे पेपिलाई टाइप दिख, दिखाई देंगे, तंतु टाइप। ये पेपिलाई शेर में बहुत बड़े बड़े होते हैं, ऐसे तीखे तीखे होते हैं, पर हम हमारे में, हमारे ह्यूमन में नहीं होते। तो ऊपर हम बात करें फ्रेंड्स, जो ऊपर जो पेपिलाई पाई जाती है वो क्या होती है, लिटिल प्रोजेक्शन होते हैं, वो लिटिल प्रोजेक्शन होते हैं। और किसके बने होते हैं वो, किसके बने होते हैं? स्क्वेमस एपिथेलियम। जो पेपिलाई होते हैं, जो पेपिलाई होते हैं फ्रेंड्स, वो किसके बने होते हैं? स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम के बने होते हैं। जो पेपिलाई हैं वो किसके बने होते हैं? स्क्वेमस एपिथेलियम। स्पेलिंग में थोड़ी दिक्कत होगी, पेपिलाई की स्पेलिंग ये होती है, स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम के बने होते हैं पेपिलाई। और ये क्या होते हैं? नर्व एंडिंग्स होते हैं, जहां पे नर्व एंडिंग जो रिसेप्टर हमारी जो जीभ में, जीभ क्या काम करती है? स्वाद का, तो उसमें क्या होती है? टेस्ट बड होती है, और वहां पे एंडिंग्स होती है किसकी? नर्व एंडिंग्स होती है, किसकी होती है? रिसेप्टर की। रिसेप्टर्स होते हैं टेस्ट रिसेप्टर, जो कि सेंसरी नर्व एंडिंग्स होते हैं। तो उसमें क्या पाए जाते हैं? टेस्ट बड पाए जाते हैं, टेस्ट बड्स पाए जाते हैं जीभ में। अब टेस्ट बड कैसे पता करोगे आप फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं टेस्ट बड के बारे में। तो हमारी जीभ में टेस्ट बड, मेन काम तो टेस्ट का ही ना, तो टेस्ट बड आगे की बात करें हम, ये आगे वाला बिल्कुल फ्रंट वाली बात करें तो जो फ्रंट में फ्रंट में जो टेस्ट होगा वो होगा मीठा। कैसा होगा? स्वीट। कैसा होगा? एकदम मीठा होगा। आगे बिल्कुल एक कोने में बात करें तो स्वीट होगा। थोड़ा सा पीछे जाते हैं, मैं अभी डायग्राम बता दूंगा तो आपको समझ में आएगा। थोड़ा सा बैक जाएं उसके, जैसे जी बना दूं ना मैं यार आपको यहां, ये जी बना दी, तो ये जो पार्ट है ये स्वीट। उसके बाद ये जो पार्ट है फ्रेंड्स ये होगा साल्टी, ये होगा साल्टी, ठीक है। आप नमकीन टाइप का, नमकीन वाला जो टेस्ट है वो यहां पे आएगा जीभ में, और ये जो वाला टेस्ट है ये पेपिलाई होते हैं ये जीभ में, ठीक है। और ये जो टेस्ट आएगा ये साल्टी आएगा, यहां पे आगे स्वीट आएगा, उसके बाद साल्टी। थोड़ा सा पीछे चलें, यहां पे आएगा सौर खट्टा, यहां पे आएगा सौर खट्टा, ठीक है, मीठा, साल्टी, सौर, और उसके बाद आएगा बाइटर। लास्ट में, लास्ट में जो लास्ट में है जो tongue का जो लास्ट पार्ट है उसमें है बाइटर यानी कड़वा। देखो भगवान ने किस तरह से बनाई है जीभ हमारी, मतलब कड़वी चीज को लास्ट में रखा है। भाई कोई चीज कड़वी भी खानी है ना तो लास्ट में आए उसका, पहले से ही मुंह खराब नहीं हो जाए। यहां से मुंह खराब हो जाएगा तो खाएगा ही नहीं, यहां तक जाएगा यहां भी उसको कड़वा कड़वी चीज का स्वाद नहीं आएगा, यहां भी नहीं आएगा। और मीठी का तो फटाफट आ जाएगा, मीठी का स्टार्टिंग में आ जाएगा तो अच्छी तरह खाएगा। तो कड़वी चीज बिल्कुल पीछे रखी है तो कि भाई अगर आदमी को कड़वी चीज खानी है ना तो वो यहां तक तो बच जाएगा, यहां तक तो उसको कड़वा इतने तो फिर गला ही आ गया अंदर चली जाएगी, क्योंकि यहाँ ही अगर उसको कड़वी लगी तो निगलने में बड़ी दिक्कत हो जाती। तो भगवान ने कितनी शानदार तरीके से जीभ बनाई है, तो जो कड़वाहट रखी वो पीछे। फ्रेंड्स देखो एक डायग्राम बता दूं मैं, ये देखो डायग्राम, डायग्राम में देखो फ्रंट में बिल्कुल स्वीट है, उसके बाद मिडिल में बात करें साल्ट, फ्रंट मिडिल की बोल सकते हैं साल्टी, फिर उसके बाद खट्टा सौर, उसके बाद बैक एंड में बिल्कुल पीछे की बात करें तो बाइटर यानी कड़वा, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी फ्रेंड्स जीभ में।
फ्रेंड्स एक और बात बताना चाहूँगा, जो जीभ है हमारी, ये tongue है, वो हायोइड बोन के अलावा नीचे से एक म्यूकस मेम्ब्रेन का फो, एक फोल्ड होता है जो म्यूकस मेम्ब्रेन से कवर होता है, उस फोल्ड को फ्रेनुलम बोलते हैं। तो ये देखो आपको जो स्ट्रक्चर दिखाई, जीभ को जैसे ऊपर उठाते हैं तो एक तंतु टाइप हमें दिखाई देता है, वो फ्रेनुलम होता है। तो ये थोड़ा सा छूट गया था बीच में, इसके लिए मैं सॉरी चाहूंगा। तो ये इसको बोलते हैं फ्रेनुलम।
उसके बाद हम बात करें फ्रेंड्स ब्लड सप्लाई, tongue की ब्लड सप्लाई की बात करते हैं, tongue में ब्लड सप्लाई की बात करते हैं।
ब्लड सप्लाई अभी तक हमने किसी की भी नहीं की, लेकिन जब हम ऐसे सिस्टम पढ़ेंगे तो थोड़ा थोड़ा सा ब्लड सप्लाई के बारे में भी अपन जानेंगे, थोड़ा सा नॉलेज हो जाएगी। फिर जैसे अपन कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम पढ़ेंगे तो उसमें तो पूरा डिटेल में बात करेंगे, वो पढ़ेंगे जब। लेकिन थोड़ा सा हमें आइडिया भी होना चाहिए कि जैसे हम कोई भी सिस्टम पढ़ रहे हैं या कोई भी ऑर्गन पढ़ रहे हैं तो उसमें किस टाइप की ब्लड सप्लाई होती है, तो उसके बारे में बात करते हैं। Blood supply of tongue, blood supply in tongue. तो टंग में किस प्रकार की ब्लड सब, कैसे कौन सी आर्टरी जाती है, कौन सी क्या है, थोड़ा सा मैं आपको बता दूं। tongue में ब्लड सप्लाई फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, दो टाइप की ब्लड सप्लाई होती है। एक होती है प्योर ब्लड जो आर्टरी से होता है, जहां पे हार्ट से एओर्टा से प्योर ब्लड निकलता है और उस पार्ट तक ऑक्सीजन और ब्लड पहुंचाता है, प्योर ब्लड। फिर वहां से उसका काम होता है, फिर इम्प्योर ब्लड वापस आता है, फिर वापस हार्ट में डालते हैं। तो वो किसके द्वारा वापस आता है, वो वेन के द्वारा, उसको वीनस ड्रेनेज बोलते हैं और इसको बोलते हैं आर्टेरियल ब्लड फ्लो या आर्टेरियल ड्रेनेज बोलते हैं। तो फ्रेंड्स हम बात करें कि जो आर्टेरियल ब्लड यानी प्योर ब्लड, पेन के क्या होगा यार, यानी आर्टेरियल ब्लड यानी प्योर ब्लड जिसमें ऑक्सीजन है। आर्टेरियल ब्लड सप्लाई ये किसके द्वारा होता है? Lingual, lingual lingual artery, lingual artery द्वारा। किसके द्वारा होता है? लिंगुअल ब्रांच होती है फ्रेंड्स, लिंगुअल ब्रांच होती है, आर्टरी नहीं होती, sorry. Lingual branch of external carotid आर्टरी, यहां पे ध्यान रखना, एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी। फ्रेंड्स थोड़ा सा डायग्राम सम, डायग्राम से समझाना पड़ेगा। जो जीभ में ब्लड सप्लाई होती है, आर्टेरियल ब्लड सप्लाई, वो लिंगुअल ब्रांच होती है। जो एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी होती है वो कहां से निकलती है वो मैं भी बताऊंगा। <clears throat> एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी होती है, उसकी ब्रांच होती है लिंगुअल ब्रांच, जो कि जीभ में जाती है। लिंगुअल, लिंगुअल किसको बोलते हैं? जीभ को। तो जो एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी होती है उसकी ब्रांच कहां जाती है? लिंगुअल, जीभ में जाती है लिंगुअल ब्रांच। इससे क्या होता है, वीनस या सॉरी आर्टेरियल ब्लड सप्लाई होती है जीभ में। अब थोड़ा सा मैं फ्रेंड्स इसके बारे में बताऊं क्या होता है, ये इधर समझा दूं। हमारा जो ये लेफ्ट मान लो क्या है, लेफ्ट वेंट्रिकल है, यहां से एओर्टा निकलती है। इसमें क्या होता है, O2 वाला ब्लड यानी प्योर ब्लड होता है। तो यहां से एक ब्रांच निकली, ठीक है, और यहां से एक ब्रांच निकली, और यहां से एक ब्रांच निकली, और ये जो पूरा आर्च है इसको बोलते हैं एओर्टिक आर्च। आर्च बनी हुई ना पूरी, ये आर्च बनी हुई। तो ये जो वाली है ये बोलते हैं सबक्लेवियन आर्टरी, ठीक है, सबक्लेवियन आर्टरी। और ये होती है ये वाली, इसको बोलते हैं common carotid artery, left common carotid artery, left common carotid artery. यहां पे दिख रहा होगा ना आपको, left common carotid artery, left common carotid artery, ठीक है, ये होगी लेफ्ट कॉमन कैरोटिड आर्टरी, ठीक है। और उसके बाद ये वाली होती है ब्रेक, ब्रेकियोसेफेलस, ब्रेकियोसेफेलस आर्टरी। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं जो कैरोटिड आर्टरी है ये हमारे फेस को और ब्रेन को ब्लड सप्लाई करती है, ठीक है, फेस को और ब्रेन को ब्लड सप्लाई करती है। ये left coron, left common carotid artery होगी, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, इसमें भी दो ब्रांचें निकल जाती है फ्रेंड्स, इसमें दो ब्रांच निकल जाती है, इसमें भी क्या होता है, दो ब्रांच निकल जाती है। तो इसमें होगी एक इंटरनल, इंटरनल कैरोटिड आर्टरी, एक होगी एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी। जो इंटरनल कैरोटिड आर्टरी ये तो ऊपर ब्रेन में चली जाती है, और एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी है वो हमारे फेस में, जैसे कि जिसकी ब्रांच है लिंगुअल ब्रांच, वो क्या है जीभ में सप्लाई करती है, ब्लड सप्लाई करती है। और ये जो, आ, ये जो इसमें भी दो, आ, दो पार्ट निकले तो एक बढ़ जाती है, एक हो जाती है सबलिंगुअल आर्टरी, उसमें भी राइट और लेफ्ट है, और ये हो जाती है एक right common carotid artery, right common carotid artery. तो ऐसे होता है फ्रेंड्स, देख लो, लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा निकलती है, फिर उससे एओर्टिक एक आर्च बन जाती है, वहां से सब क्लेवियन आर्टरी निकलती है, एक निकलती है लेफ्ट कॉमन कैरोटिड आर्टरी, एक निकलती है ब्रैकियोसेफेलस आर्टरी। फिर उसके बाद लेफ्ट कॉमन कैरोटिड आर्टरी दो भागों में डिवाइड हो जाती है, इंटरनल कैरोटिड आर्टरी और एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी। उसके बाद ब्रेकियल सेफेलिक आर्टरी है वो भी दो भागों में डिवाइड हो जाती है, सब क्लेवियन आर्टरी और उसके बाद राइट कॉमन कैरोटिड आर्टरी। तो जो लिंगुअल ब्रांच जहां से आती है वो है external carotid artery. Internal carotid artery ऊपर ब्रेन में चली जाती है और एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी पूरे फेस में या माउथ में ब्लड सप्लाई करती है, जिसकी अलग-अलग ब्रांचें हैं, जिसे नाक की ब्रांच अलग-अलग जगह पे ये जाती है। उसके बाद फ्रेंड बात करें अपन वीनस ड्रेनेज। जीभ में वीनस ड्रेनेज, प्योर ब्लड चल गया, वापस इंप्योर ब्लड तो आएगा ना फ्रेंड्स। तो वीनस ड्रेनेज की बात करें तो फ्रेंड्स यहां पे क्या था, एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी, और यहां पे आएगा internal jugular vein, internal jugular vein, ठीक है फ्रेंड्स। और ये क्या करती है, ये क्या करती है, ड्रेनेज को लाती है। इंटरनल जुगुलर वेन है जो <clears throat> इसमें कौन सी ब्रांच होती है, जो लिंगुअल वेन है, ये लिंगुअल वेन जीभ से आती है, ये तो ऊपर से आती है, कौन सी, इंटरनल और एक्सटर्नल ऊपर से आती है, ब्रेन से लेती हुई वापस ब्रेन से माउथ से सारा लेके आएगी। तो ये क्या करती है, लिंगुअल वेन इसमें अपना इंप्योर ब्लड डाल देती है, किसमें, इंटरनल जुगुलर वेन में। <clears throat> इंटरनल जुगुलर वेन में अपना इंप्योर ब्लड डाल देती है, ठीक है। अब ये इंटरनल जुगुलर दो प्रकार की होती है, ये इंटरनल और एक्सटर्नल, इंटरनल और एक्सटर्नल जुगुलर वेन, इन दोनों का ब्लड, दोनों वेन का ब्लड कहां मिलता है, सुपीरियर वेना केवा। क्या होती है superior vena cava? Superior vena cava vein होती है, बड़ी वेन होती है, जो ऊपर से जितना भी इंप्योर ब्लड आएगा सारा उसमें मिल जाके फिर वो राइट एट्रियम में जाएगा, फिर वापस प्योर होगा ब्लड, इंप्योर ब्लड जाएगा। नीचे से इंफीरियर, इंफीरियर वेना केवा आएगी, ऊपर से सुपीरियर वेना केवा आएगी। तो <clears throat> एक्सटर्नल और इंटरनल जुगुलर वेन क्या करती है, सुपीरियर वेना केवा में अपना क्या करती है, ब्लड डाल देती है, जिससे फिर वो, अ, ब्लड राइट एट्रियम में जाता है, राइट एट्रियम में जाता है। और फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं, यहाँ पे ये देखो फुली हुई जो वेन, वेन है ना, ये फुली हुई वेन, फुली हुई वेन, इसको बोलते हैं extra, sorry internal jugular vein. ये पूरा इंप्योर ब्लड लाती है। तो इस प्रकार आर्टेरियल और वीनस ड्रेनेज होता है लिंगुअल में। लिंगुअल ब्रांच होती है और लिंगुअल वेन के द्वारा जो इंटरनल जुगुलर वेन में मिल जाती है, फिर वो सुपीरियर वेना केवा में इंप्योर ब्लड डालती है, फिर राइट एट्रियम में आता है। उसी प्रकार एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी होती है जो कि <clears throat> aorta से निकलती, कॉमन कैरोटिड आर्टरी की दो भाग, कॉमन कैरोटिड आर्टरी निकलती, लेफ्ट कॉमन कैरोटिड आर्टरी फिर दो भागों में बढ़ जाती है, फिर वो पूरे ब्रेन को, माउथ को, फेस को, अपने पूरे oralcavity को क्या करती है, क्या करती है, ब्लड सप्लाई। तो फ्रेंड्स यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी ब्लड सप्लाई में। उसके बाद थोड़ी सी हम बात करें, लास्ट बचा है नर्व सप्लाई। क्या क्या नर्व सप्लाई होती है, फास्ट में पढ़ ले, बहुत लंबी क्लास होगी आज यार। उसके बाद हम बात करेंगे नर्व सप्लाई। इसके बाद हम बात करें नर्व सप्लाई किसमें, tongue में। सबसे पहले बात करेंगे अपन नर्व सप्लाई में हाइपोग्लोसल नर्व। हाइपोग्लोसल नर्व यहां पे बस थोड़ा सा ध्यान रखना, जब हम, आ, पढ़ेंगे, आ, नर्वस सिस्टम तो पूरी डिटेल में बात करेंगे। अभी तो जस्ट ये कौन सी नर्व होती है, बारहवीं क्रेनियल नर्व होती है। टोटल कितने पेयर होते हैं क्रेनियल नर्व के, बारह पेयर होते हैं क्रेनियल नर्व के। तो ये बारहवीं हाइपोग्लोसल नर्व होती है जो कि क्या करती है, जो वॉलंटरी मसल है, हाइपोग्लोसल नर्व होती है जो कि क्रेनियल नर्व की बारहवीं, बारहवीं नर्व है, क्रेनियल नर्व की बारहवीं ब्रांच है ये हाइपोग्लोसल नर्व, जो क्या करती है, किसको सप्लाई करती है, वॉलंटरी मसल्स को। जो जीभ में वॉलंटरी मसल्स होती है ना, जीभ एक वॉलंटरी मसल है, वो हम जैसे कहेंगे कि जीभ को बाहर निकालना है तो ये क्या है, संकेत देगी क्रेनियल नर्व को, फिर क्रेनियल नर्व इसको भेजेगी कि जा, उसको बोल कि भाई तेरे को बाहर निकलना है, ठीक है। तो इस प्रकार नर्व सप्लाई होती है। तो हाइपोग्लोसल नर्व, ये ध्यान रखना, हाइपोग्लोसल नर्व। उसके बाद फ्रेंड्स हम बात करें मैंडिबुलर नर्व। मैंडिबुलर, एक होती है मैंडिबुलर, जो किसमें सप्लाई देती है, मैंडिबल्स में। ये हमारा मैंडिबल है ना, इसमें ये भी एक क्रेनियल नर्व का ही टाइप है, क्रेनियल नर्व, क्रेनियली, क्रेनियल नर्व ही है ये मैंडिबुलर नर्व, जो कौन सी क्रेनियल नर्व है, फिफ्थ क्रेनियल नर्व। कौन सी नर्व है फ्रेंड्स, फिफ्थ क्रेनियल नर्व है ये। कौन सी नर्व है, फिफ्थ क्रेनियल नर्व है। ये क्या करती है, जीभ को क्या करती है, जैसे पेन, टेम्परेचर, इनका सेंसेशन यानी सेंसरी सप्लाई करवाती है, सेंसरी नर्व सप्लाई करवाती है, यानी ये सोमेटिक टाइप का है। तो ये क्या करती है, मैंडिबुलर नर्व जो पांचवी क्रेनियल नर्व है, वो क्या करती है, जीभ में कोई पेन हो या जरा गर्म चीज खा ले, ऐसा नहीं ना गर्म चीज भी नहीं खा, तो उससे क्या पहले से ही ऐसा नहीं, देखो कितना सिस्टमेटिक ढंग से बनाया यार भगवान ने। गर्म चीज खा लो अंदर जला देगी ना, पर पहले से ही क्या होती है, जीभ उसको टेस्ट करके, कोई भी गंदी चीज जाएगी टेस्ट करेगी पहले, उसके बाद एंटर होगी। एक, एक तरह से क्या है, ये द्वार रक्षक बना दिया, द्वार रक्षक जीभ को। कोई भी गर्म चीज आएगी पहले भैया ठंडी होने दे, नहीं तो अंदर की चीजों को खराब करेगी। कोई भी गंदी चीज खानी है या कोई भी कड़वी चीज खानी है तो पहले से टेस्ट देखेगा, उसके बाद ही जाएगी। कोई बासी हुई चीज है तो उस टेस्ट से पता चल के फिर अंदर जाने देगा। तो वो क्या करता है, एक द्वारपाल की तरह काम करती है जीभ, ठीक है। तो हाइपोग्लोसल नर्व किसको करती है, वॉल्यूंटरी मसल को नर्व सप्लाई करती है। मैंडिबुलर नर्व होती है जो पांचवी नर्व क्रेनियल नर्व है, वो पेन और टेम्परेचर में सेंसरी नर्व सप्लाई करती है। उसके बाद लास्ट में फेशियल और ग्लोसोफेरेंजियल, फेशियल और glossopharyngeal nerve, facial and glossopharyngeal nerve. Facial nerve कौन सी है, ये फेशियल नर्व है फ्रेंड सातवीं, और ये है नवी। जो फेशियल है वो सातवीं क्रेनियल नर्व है, और ग्लोसोफेरेंजियल है वो क्या है, नवी क्रेनियल नर्व है। तो ये क्या करती है, टेस्ट बड, जो टेस्ट बड है या पेपिलाई है उनमें क्या करती है, नर्व सप्लाई करती है। नर्व फॉर टेस्ट, टेस्ट के लिए जिम्मेदार है ये फेशियल नर्व, ग्लोसोफेरेंजियल नर्व, ठीक है। तो तीन नर्व सप्लाई में, tongue की नर्व सप्लाई में तीन है, हाइपोग्लोसल नर्व, ये वॉलंटरी मसल में, जो जीभ की वॉलंटरी मसल है उसमें नर्व सप्लाई करती है, बारहवीं क्रेनियल नर्व है। दूसरी मैंडिबुलर नर्व जो पांचवी क्रेनियल नर्व है, ये पेन और टेम्परेचर का सेंसेशन देती है जीभ को। उसके बाद फेशियल और ग्लोसोफेरिंजियल नर्व है, ये टेस्ट बड को नर्व सप्लाई करती है और ये फेशियल सातवीं है और ग्लोसोफेरिंजियल नवी है। तो फ्रेंड्स यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद फटाफट हम बात कर लेते हैं फंक्शन, क्या काम करती है जीभ। मोटा मोटा पता है आपको जीभ क्या करती है, फंक्शन ऑफ tongue. फंक्शन की बात करें, फंक्शन सबसे पहले स्वालोविंग या चेविंग, चेविंग में भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, या मास्टिकेशन। चेविंग, स्वालोविंग, इसको एक शब्द और बोलते हैं डीग्लूटिशन। डीग्लूटिशन, डीग्लूटिशन भी पूछ सकते हैं कई बार, tongue का काम है नहीं है, डीग्लूटिशन पता होना चाहिए टर्म। डीग्लूटिशन का मतलब ही स्वालोविंग होता है, निगलना। उसके बाद स्पीच में, स्पीच में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, और टेस्ट, टेस्ट में तो ये है फंक्शन, चेविंग यानी मास्टिकेशन, स्वालोविंग यानी डी ग्लू डीग्लूटिशन, इसमें भी थोड़ा सा ध्यान रखना, ये भी कई बार डीग्लूटिशन भी पूछ सकते हैं आपसे एग्जाम में, स्वालोविंग और स्पीच में भी और टेस्ट में। तो फ्रेंड्स यहां कंप्लीट होती है हमारी tongue. आज हमने पढ़ी, थोड़ा सा माउथ के बारे में पढ़ा, उसके बाद tongue के बारे में पढ़ा। नेक्स्ट बात हम नेक्स्ट में बात करेंगे sensory sorry salivary gland, salivary gland last topic है, टीथ और सलाइवरी ग्लैंड, दो चीजें बची है oralcavity की, टीथ और सलाइवरी ग्लैंड, उसके बाद फेरिंग्स पढ़ेंगे। तो दोस्तों तब तक के लिए bye, love you, take care, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में। और फ्रेंड्स जितना हो सके यार वीडियो को शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है? फिर यार मजा नहीं आएगा यार, मेरे को मोटिवेशन मिलता रहे। आप अगर लाइक और शेयर करो और मेरे सब्सक्राइबर बढ़ते रहेंगे ना, तो मुझे एक मोटिवेशन मिलता रहेगा। मुझे और कुछ नहीं चाहिए, बस लाइक और शेयर और सब्सक्राइब। ठीक है, चलो मिलते हैं, love you, take care, bye.